जी, Gaurav Gogoi जो कांग्रेस पार्टी के लोकसभा में उपनेता हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं इस पूरे मामले पर बात करने के लिए। गौरव जी, जिस तरीके से सरकार की ओर से बार बार कहा जा रहा है, उनके तमाम सांसद कह रहे हैं कि india गुलामी की निशानी है, bharat होना चाहिए, और जो इनविटेशन कार्ड है राष्ट्रपति का उसमें प्रेसिडेंट ऑफ india की जो लिखा जाता था, प्रेसिडेंट ऑफ bharat लिखा गया है, तो संविधान बदलने की ओर जा रही है सरकार?
देखिए, अभी जो चंद्रयान पे जो मिशन भेजा गया, मुँह चंद्र चंद्रमा पे जो मिशन गया, वो किस एजेंसी ने भेजा जिसको लेके हम सब वाह वाह कर रहे हैं? ISRO. ISRO में वो आए क्या है? india. आज जो हमारे जो इंजीनियर्स बाहर जाते हैं और गूगल और माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ बनते हैं, वो कौन से इंस्टीट्यूट से पढ़ के आए हैं? आईआईटी। वो आईआईटी में आए क्या है? india. तो अब तो मैं सम, सम, जानना चाहता हूँ कि यहाँ ये क्या आईआईटी गुलामी का निशान है? क्या ISRO गुलामी का निशान है? तो भाजपा आज अपनी राजनीति रोटी सेकने के लिए अपने देश का नाम बदनाम करना चाहती है, आईआईटी का नाम बदनाम करना चाहती है, ISRO का नाम बदनाम करना चाहती है। ये जो हमारे अफसर जो काम करते हैं, वो जो आईएएस के अफसर है, वो आईएएस में आए क्या है? india. वो जो आईपीएस के हम जो अफसर हैं, उस आईपीएस में आए क्या है? india. तो इसीलिए ये भाजपा आज उत-, इतनी स्तर इतनी नीचे गिर सकती है, इसका अंदाज़ा आप सबको आ-, आज शायद हो रहा होगा।
सर, विपक्ष, आप लोग विपक्ष में हैं, जिस तरीके से सरकार आगे बढ़ रही है, संसद में आप लोगों का क्या रुख होगा? पाँच दिन का विशेष सत्र आने वाला है, अगर सरकार ऐसा कोई बिल लाती है india की जगह सिर्फ bharat लिखने का।
देखिए, इससे भाजपा के अंदर वो कितने आज सहम, सहमे से हुए हैं, कितने डरे हुए हैं, उसी का निश उनको ध्यान हमको पता, इससे हम आ, आ, आंकड़ा कर सकते हैं, मापदंड कर सकते हैं। अरे सरकार बिल लाए महंगाई क-, कम करने के लिए, सरकार बिल लाई कि पेट्रोल का दाम साठ रुपए से ज़्यादा नहीं होगा, सरकार बिल लाए कि गैस सिलेंडर का दाम छः सौ रुपये से ज़्यादा नहीं होगा, सरकार बिल लाए कि जो केरोसिन का दाम नहीं ब-, बढ़ेगा, उस पर एक सीलिंग होनी चाहिए, और सीलिंग के अग-, ऊपर अगर ये दाम जाते हैं तो पैसा ग्राहक नहीं, पैसा सरकार देगा, ऐसा कोई बिल लाए। आज मुद्दा क्या है स-, समाज के सामने? समाज के सामने मुद्दा है बेरोजगारी और समाज के सामने मुद्दा है महंगाई, तो इस पर कोई बिल लाए। समाज में तो ये बे-, समाज में तो ये मुद्दा नहीं है।
क्या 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 आप क्या आप लोगों ने जो india गठबंधन बनाया है, क्या उसका असर आपको लगता है?
मैं तो बोला वो भूमिकंप वहाँ पे, वहाँ पे हो गया है। हमारे india अलायंस की एकता शायद बीजेपी ने नहीं भी इतना समझा होगा कि इतनी जल्दी हमारे बीच में एकता बनेगी, इतनी जल्दी हम हमारे सबके बीच में एक समझ जाएगी, और सबसे ज़्यादा इतनी जल्दी देश के जनता, bharat के आवाम आज india को जो स्वीकार कर रहे हैं, इतना जल्दी समाज और देश के लोग और हमारे india अलायंस के बीच में इतना एक जुड़ाव इतने कम समय पे बन जाएगा, इसको लेकर आज बीजेपी डर गई है।